Hello everyone, welcome back to the channel. इस पर्टिकुलर video में हम लोग बात करने वाले हैं PGI Rohtak BscNursing paramedical application form आप लोगों ने फिल कर दिए होंगे, उसके एंट्रेंस एग्जामिनेशन से रिलेटेड हम लोग बात करेंगे कि अगर आप लोगों ने अभी तक तैयारी स्टार्ट नहीं की है because less than one month बच गया है, क्या आप अभी से बेसिक से स्टार्ट करके इस एग्ज़ाम को क्लियर कर सकते हैं या नहीं कर सकते। इन शॉर्ट हम लोग बात करने वाले हैं कि जो आप लोगों ने फॉर्म फिल किया है उसका एग्ज़ाम लेवल कैसा आने वाला है, क्या कुछ आप लोगों को इसके लिए पढ़ाई करनी होगी, कितने एमसीक्यूज प्रैक्टिस करने होंगे, क्या आपको नीट लेवल की तैयारी करनी होगी, क्या कुछ बातों का आप लोगों को ध्यान रखना है, कैसे क्वेश्चंस आप लोगों से पूछे जाएंगे, यानी कि एग्ज़ाम से रिलेटेड हर पॉइंट को हम डिस्कस करेंगे। कैसे आप लोग अभी से अपनी तैयारी को अच्छी कर सकते हैं, अगर स्टार्ट नहीं की है तो कैसे स्टार्ट कर सकते हैं और किन किन बातों का आप लोगों को ध्यान रखना है। तो अगर आप लोगों ने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी के अभी इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो इस एग्ज़ाम में फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी पूछी जाती हैं। इंग्लिश इस एग्ज़ाम में नहीं पूछी जाती है, ना ही जीके, रीजनिंग वगैरह ये सब्जेक्ट्स नहीं पूछे जाते हैं। यानी कि आप लोगों को पढ़ाई करनी होगी बस इन तीन सब्जेक्ट्स की। अगर आप लोग इन तीन सब्जेक्ट्स में ही कुछ बातों को ध्यान कर लेते हैं तो आपके सिलेक्शन की काफ़ी ज़्यादा चांसेस बढ़ जाते हैं। तो चलो हम लोग बात कर लेते हैं कि क्या इस एग्ज़ाम को क्रैक करना इजी है या मुश्किल है। तो ये आपकी तैयारी पे डिपेंड करता है। ऑफ कोर्स अगर आप लोगों ने अभी तक तैयारी स्टार्ट नहीं की है तो कैसे आप तैयारी स्टार्ट कर सकते हैं। तो आप लोग जो बेसिक कंसेप्ट्स होते हैं, बेसिक कंसेप्ट फिजिक्स और केमिस्ट्री, उनसे तैयारी स्टार्ट कर सकते हैं और बायोलॉजी में एनसीईआरटी से आप लोग तैयारी स्टार्ट कर सकते हैं। फिजिक्स केमिस्ट्री में आप लोगों को ज़्यादा एनसीईआरटी पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, आपके पास पहले से ही कुछ नोट्स होंगे, आप लोग वो रिवाइज़ कर सकते हैं। अगर आपके पास कुछ नोट्स नहीं हैं तो आप लोग कहीं से भी पर्टिकुलर जो चैप्टर्स हैं, इंपॉर्टेंट चैप्टर्स हैं, उनकी पीडीएफ अवेलेबल करा सकते हैं, पीडीएफ ले सकते हैं और उन पीडीएफ को आप लोग रीड कर सकते हैं। यानी कि आप लोगों को ध्यान क्या रखना है, फिजिक्स केमिस्ट्री में आप लोगों को ज़्यादा एमसीक्यूज प्रैक्टिस नहीं करनी है, because जो आपका एग्ज़ाम होने वाला है जो वो मेनली थ्योरेटिकल बेस्ड हो, होता है, बिल्कुल भी इसमें ज़्यादा एमसीक्यूज नहीं पूछे जाते हैं, काफ़ी कम एमसीक्यूज पूछे जाते हैं और जो एमसीक्यूज होते हैं वो फार्मूला बेस्ड होते हैं। तो आप लोगों को जो इंपॉर्टेंट फार्मूलाज हैं उन्हीं पर ध्यान देना है, जो बेसिक बेसिक फार्मूलाज हैं और बेसिक जो कंसेप्ट है उन पर ध्यान देना है। अगर आप लोगों ने पहले कभी तैयारी की थी और अभी तक आप लोगों ने तैयारी नहीं की है किसी एग्ज़ाम की, तो अगर आप लोग अभी से तैयारी करते हैं, लेस देन वन मंथ बचा है, तो आप आराम से सिलेक्शन ले सकते हैं। बस आपको इन थोड़ी सी बातों को ध्यान रखना होगा कि मिनिमम टू टाइम्स आप लोगों को सिलेबस करना होगा और सिलेबस में भी आप लोगों को बेसिक कंसेप्ट ही देखने हैं। नीट लेवल की आप लोगों को तैयारी नहीं करनी है, ना ही इतने एमसीक्यूज प्रैक्टिस करने हैं, because MCQs आते ही नहीं है, थ्योरी से पेपर आएगा और जो थ्योरी से भी पेपर आएगा उसमें भी कुछ ही पॉइंट्स पूछे जाते हैं, ऐसा नहीं कि पूरी थ्योरी पूछ रहे हैं। तो इस वजह से लेस देन वन मंथ बच गया, तो आप लोगों को अपने लेवल के अकॉर्डिंग यानी कि आप लोगों की कितनी तैयारी है उसके अकॉर्डिंग स्ट्रेटजीज बनानी चाहिए और उसी को इम्प्लीमेंट करना चाहिए। तो सिंपल जो क्वेश्चन बार बार पूछा जाता है कि क्या इस एग्ज़ाम को एक मंथ में ही क्लियर किया जा सकता है, तो अगर आप लोग अभी से तैयारी करते हैं तो ऑफ कोर्स इस एग्ज़ाम को अभी से तैयारी करने के बाद में भी क्लियर भी किया जा सकता है और अच्छे कॉलेज में एडमिशन भी लिया जा सकता है। अगर आप लोगों को एग्ज़ाम से रिलेटेड और भी कुछ डाउट हैं तो आप लोग कमेंट सेक्शन में ज़रूर बता सकते हैं। अगर डिस्कस करते वक्त कुछ पॉइंट छूट गया हो तो उससे रिलेटेड भी आप कमेंट कर सकते हैं और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर।